Hello students, it's a time of celebration क्योंकि अभी हम लोगों ने मेरे चैनल ने कंप्लीट कर लिया है हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स का टारगेट। तो thank you very much आप सब लोगों को, अगर आप नहीं होते तो ये नहीं हो पाता। और हम लोग तो है ही सुख दुख के साथी, तो फिर सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ ही शेयर कर रही हूँ और मुझे बहुत सारे मैसेज आए हैं कॉन्ग्रेचुलेशंस के, उसके लिए भी thank you very much. Okay, तो अभी हमारा टारगेट है वन मिलियन सब्सक्राइबर्स का ये महीने के अंदर। तो फटाफट मैं आने वाली हूँ लाइव आप लोगों को सिखाने के लिए, ठीक है? तो जल्दी से टारगेट अचीव करते हैं और सीखते हैं लाइव Shalini Hublikar चैनल में। तब तक के लिए stay home, stay safe and bye bye.
Hello बच्चों, welcome to Shalini Hublikar's channel. तो आज हम सीखेंगे fourth chapter operations on fractions, जो कि है सिक्स स्टैंडर्ड का MATHEMATICS का फोर्थ चैप्टर, ठीक है। तो हम लोगों ने कल इसका फर्स्ट पार्ट जो है वो सीख लिया था और एक प्रैक्टिस सेट भी जो है वो हम लोगों ने कल ही कंप्लीट कर दिया था। तो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हम लोगों ने सीखे कि जैसे फ्रैक्शंस कैसे बनते हैं और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर किसे कहा जाता है, मिक्स फ्रैक्शन क्या होता है। फिर हम लोगों ने इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, फ्रैक्शन और मिक्स फ्रैक्शन का डेफिनेशंस भी देखा। फिर हम लोगों ने ये भी सीखा कि conversion of improper fraction to mix fraction और mix fraction to improper fraction, ठीक है। तो हम लोगों ने कल जो है ये सारा जो पार्ट है वो कवर कर लिया है और हम लोगों ने ये सब सीखा है। और हमें एक और टिप क्या मिली हुई थी कि जब भी हम लोग डिवाइड करेंगे तभी हमको ध्यान रखना है कि जो रिमाइंडर है वो हमेशा डिवाइजर से जो है वो छोटा आना है पहला, ताकि उसकी वजह से क्या हो, हमारा जो फ्रैक्शनल पार्ट है वो डिनोमिनेटर से छोटा हो, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होना चाहिए, ठीक है। फिर हम लोगों ने क्या सीखा आगे, प्रैक्टिस सेट नाइन सीखा, जिसमें हम लोगों ने दोनों जो हम लोगों ने सीखे हुए थे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन और मिक्स फ्रैक्शन का कन्वर्जन इनटू ईच अदर, वो हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किया। साथ ही कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स भी थे दो, वो भी हम लोगों ने एग्जाम्पल सॉल्व किए। तो आज हम क्या सीखेंगे, आज हम सीखेंगे addition and subtraction of mix numbers, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने सीखा कि इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं और मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। और अभी हम लोग सीखेंगे addition and subtraction of mixed numbers. तो देखते हैं कि कुछ सॉल्ड एग्जांपल्स यहाँ पे हमें दिए गए हैं और दो मेथड दिए गए हैं एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन दोनों के लिए। तो हम लोग दोनों मेथड सीखते हैं। पहले चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के पास, जहाँ है Add five and half that is one upon two plus two and three upon four. तो फ़र्स्ट मेथड में हम लोग क्या करेंगे देखिए, five and one upon two plus two and three upon four. तो हम लोगों ने ये जैसे था वैसे लिखा। तो is equal to five plus two. तो अभी देखिए हम लोग का जो ये इंटीग्रेट इंटीग्रल पार्ट कहाँ था, हम लोगों ने इसको जो होल नंबर होता है हम लोग का जो पूरा का पूरा नंबर होता है उसे हम लोगों ने एक तरफ़ ले लिया एडिशन में, ठीक है। तो हम लोगों ने कल क्या सीखा था कि ये जो नंबर है, ये जो मिक्स फ्रैक्शन है, इसी का मतलब देखिए हम लोगों ने क्या सीखा था कल कि ये जो मिक्स फ्रैक्शन है three and two upon five मतलब ही क्या होता है three plus two upon five. तो ये दोनों के भी बीच में क्या है, एडिशन ही है, ठीक है। वैसे ही हम लोग वही बात यहाँ पर भी यूज करेंगे। तो ये सब के बीच में एडिशन है, तो what is the sum exactly, five plus one upon two plus two plus three upon four. तो हम लोगों ने क्या किया, फाइव और टू जो इंटीग्रल पार्ट थे वो हम लोगों ने एक तरफ ले लिए ऐड करने के लिए, और फ्रैक्शंस जो है वो हम लोगों ने दूसरी तरफ ले लिए। फिर क्या किया, ये जो होल थे उसका हम लोगों ने सम किया, five plus two is seven, लेकिन फ्रैक्शंस को हम लोग सम कर सकते हैं, नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर सेम नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, डिनोमिनेटर इक्वल करेंगे। तो टू के टेबल में तो फोर आता है, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ टू वाला जो डिनोमिनेटर का फ्रैक्शन है वो फोर करने करेंगे, और ये जो दूसरा फ्रैक्शन है थ्री अपॉन फोर उसको ऐसे ही हम लोग रखेंगे। अभी देखिए ये सेवन का सेवन हम लोगों ने वैसे ही लिखा, तो हम लोगों ने वन अपॉन टू को पूरा फ्रैक्शन को टू से डिवाइड किया दोनों तरफ, ऊपर और नीचे भी। तो क्या हुआ, हम लोग का ये जो टू इंटू टू है हम लोग को यहाँ पे फोर मिल गया, एंड वन टू ज़ा टू, तो हम लोग का ये फ्रैक्शन कन्वर्ट हो गया टू अपॉन फोर में, प्लस थ्री अपॉन फोर। अभी देखिए यहाँ पे दोनों डिनोमिनेटर इक्वल हो गए। अभी हम क्या करेंगे, seven plus two plus three, तो अभी हम लोग ये जो कॉमन डिनोमिनेटर ले लेंगे, फिर टू प्लस थ्री हम लोगों ने ये जो था वो कंबाइन कर दिया एडिशन, is equal to इसके आगे का स्टेप यहाँ पे seven plus five upon four, तो सेवन वैसे ही आया, two plus three is five upon four. तो इसी का मतलब क्या हुआ, seven plus one plus one upon four. तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, हाँ हम लोगों ने जो फाइव है यहाँ फाइव में से हम लोगों ने ये वन यहाँ पे निकाल लिया है। तो हम लोगों ने कितना निकाला, फाइव माइनस वन किया, मतलब फोर प्लस वन किया बेसिकली। तो फोर वन ज़ा फोर हो गया, इसके लिए यहाँ पे वन आया। तो देखिए एग्जैक्टली क्या हुआ है यहाँ पे कि आ, ये जो है seven plus five upon four का हम लोगों ने क्या कन्वर्ट किया? सेवन प्लस ये हम लोगों ने किया four plus one upon four. तो हम लोगों ने ये फ्रैक्शंस जो है दोनों को अलग अलग किया। तो आगे क्या आएगा स्टेप? हम लोग का इसका आगे का स्टेप आना चाहिए। मैं आपको यहाँ पे ऊपर करके बताती हूँ। आगे का स्टेप क्या आएगा? Seven plus four upon four plus one upon four. ठीक है, इसके आगे ये स्टेप आएगा। फिर क्या किया हम लोगों ने? Seven plus four upon four is what? One. तो फोर वन जा फोर हो गया, फोर अपॉन फोर का division one plus one upon four. देखिए आ गया हम लोग का ये आंसर। तो हम लोगों ने क्या किया, ये जो फाइव था यहाँ पे उसको ब्रेक किया into what, four and one. तो फोर प्लस वन हम लोगों ने यहाँ पे किया, समझ गए आप। फिर हम लोगों ने क्या किया, ये जो था ये वन जो अभी हम लोग को मिला ये क्या हो गया, इंटीग्रल पार्ट हो गया, वापस से होल हो गया। इसके नीचे क्या है, फ्रैक्शन है क्या, नहीं है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, दूसरा जो होल नंबर है उसमें हम लोगों ने इसको मिला दिया। तो seven plus one is eight और वन अपॉन फोर आगे वैसे ही फ्रैक्शन में रहेगा। है ना आसान? थोड़ा आपको ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगा क्योंकि यहाँ पे ये सारे स्टेप्स नहीं है, लेकिन मैंने आपको एक बार एक्सप्लेन कर दिया है तो I am sure आप समझ जाओगे। तो ये जो है seven plus five upon four, ये पहले हम लोगों ने लिखा, उसके बाद ये स्टेप है, फिर ये है और फिर ये है। तो this one two three and four. तो फोर्थ स्टेप में हम लोग का यहाँ पे है फोर्थ स्टेप और उसका आंसर क्या है, ये जो हमारा फाइनल आंसर है वो। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे हो अभी भी, थोड़ा भी कंफ्यूजन है तो आप रिवाइंड करके देख लो, या फिर आगे तो हम लोग प्रैक्टिस सेट में सॉल्व करने ही वाले हैं, तो कोई बात नहीं, आप समझ जाओगे। ठीक है, तो सेकेंड मेथड जो है वो अभी हम लोग यहाँ पे देखते हैं, मेथड टू। वापस से सेम सम है जो हम लोग को दोनों मेथड से करना है। Five one upon two plus two and three upon four. तो क्या किया हम लोगों ने यहाँ पे देखिए, ये जो है ना मिक्स फ्रैक्शन, इसको हम लोगों ने कॉमन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लिया। तो अभी हम लोग कैसे करेंगे, ये फाइव इंटू टू करेंगे। ठीक है, हम लोगों ने कल सीखा है कि जो मिक्स फ्रैक्शन है उसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करना है। हम लोग दोनों तरफ वही चीज़ करेंगे और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो हम लोगों ने क्या किया, ये दोनों को टू से मल्टीप्लाई किया। ठीक है, तो ये क्या हो गया, देखिए अगर आपको शॉर्टकट जानना है तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो फाइव है जो डिनोमिनेटर होता है उसको किससे मल्टीप्लाई करना है, होल नंबर से हम लोग को मल्टीप्लाई करना होता है। तो होल नंबर क्या हो जाता है, आपका न्यूमरेटर हो जाता है। तो ये यहाँ पे साइन क्या हो, होना चाहिए, five plus one upon two है ना, इसका मतलब। ये अगला स्टेप नहीं है आपका, मैं आपको इस जो फ्रैक्शन का मतलब बता रही हूँ। ठीक है, ये आपको स्टेप में नहीं डालना है आगे।
तो इसका मतलब है five plus one upon two right तो हम लोग क्या करेंगे? टू टू इंटू फाइव करेंगे। तो न्यूमरेटर में आपका फाइव इंटू टू तो जो होल नंबर है इंटू डिनोमिनेटर ये प्लस है और आगे क्या है? वन है न्यूमरेटर में तो वैसे ही रहेगा। अपॉन जो आपका डिनोमिनेटर है वो क्या हो जाएगा? पूरा हो जाएगा तो कॉमन डिनोमिनेटर हो जाएगा। इसका आंसर हमें क्या आएगा? फाइव टू ज़ा ten plus one upon two तो one upon ten plus one is eleven upon two ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। तो ये जो सारे स्टेप्स है, ये बीच में नहीं है, ये हम लोगों ने क्या किया? सीधा डायरेक्टली ये ले लिया तो फाइव टू ज़ा टेन प्लस वन उसका आंसर आएगा eleven and upon two common हो गया। वैसे ही हम लोगों ने यहाँ पे भी किया। Two into four plus three वैसे ही रहा और अपॉन फोर कॉमन हो गया। तो आ, क्या हो गया हमारा? फाइव टू ज़ा ten plus one eleven and upon two और यहाँ पे क्या हो गया? फोर टू ज़ा eight and three eleven upon four ठीक है? अभी हम लोग को वापस से हम लोग फ्रैक्शन में नहीं कर सकते इसका कुछ भी क्योंकि अलग अलग डिनोमिनेटर है कोई ऑपरेशन नहीं कैरी आउट हो जाएगा इसमें। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे? ये जो 11 इंटू टू ये जो है फ्रैक्शन 11 अपॉन टू उसको हम लोग क्या करेंगे? क्योंकि दूसरी तरफ़ फोर है और टू के टेबल में फोर आता है, हम लोग क्या करेंगे? ये फ्रैक्शन को डिनोमिनेटर फोर करने का कोशिश करेंगे। तो हम लोग क्या करना चाहिए? टू को हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर मिलेगा। इसके लिए हम लोग को पूरा फ्रैक्शन को, याद रखिए हम लोग को पूरा फ्रैक्शन को करना है मल्टीप्लाई। तो हम लोग क्या करेंगे? अगर सिर्फ़ ऊपर या नीचे करेंगे न्यूमरेटर या डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा रॉन्ग। हम लोग को दोनों जो है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को हम लोग को क्या करना होगा? मल्टीप्लाई करना होगा सेम नंबर से, ठीक है? तो हम लोगों ने क्या किया? Eleven into two upon two into two. तो आगे क्या आया हमारा आंसर? और ये वैसे ही रहेगा इलेवन अपॉन फोर। उसका अगला स्टेप क्या होगा? इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू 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 ज़ा four plus eleven upon four constant. अभी कॉमन हो गया तो हम लोग क्या करेंगे? दोनों का एडिशन करेंगे, फोर कॉमन हो जाएगा, twenty two plus eleven is thirty three. तो अभी हम लोगों ने क्या किया? थर्टी थ्री अपॉन फोर है तो अभी हम लोगों ने इसको कैसे ये किया? थर्टी टू प्लस वन, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे किया था कि फाइव अपॉन फोर का हम लोगों ने कैसे ब्रेक किया था। देखिए हम लोग को ब्रेक कैसे करना है कि जो भी आपका न्यूमरेटर है, हम लोग को क्या कंडीशन था, हम लोगों ने सीखा स्टार्टिंग में ही कि जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से छोटा होना चाहिए। यहाँ पे जो है हम लोग को आंसर मिला five upon four and thirty two thirty three upon four. वो क्या है, डिनोमिनेटर से छोटा है क्या वो? नहीं, वो बड़ा है। इसके लिए हम लोग को अगर न्यूमरेटर को छोटा करना है तो हम लोग को कोई ऐसा नंबर लेना है जो ये डिनोमिनेटर से डिविजिबल हो।
तो फोर जो है, अभी हम लोग फाइव को क्या ब्रेक कर सकते हैं जिससे हम लोग को कोई एक नंबर ऐसा मिले जो फोर से डिविजिबल हो। तो हम लोगों ने क्या किया, फोर एंड वन से, क्योंकि फोर के टेबल में तो फोर आता ही है। वैसे ही हम लोग को यहाँ पे भी क्या करना है, थर्टी टू को ऐसे ब्रेक करना है कि फोर के टेबल में वो नंबर आए। ठीक है, तो हम लोगों ने क्या किया, थर्टी टू प्लस वन इसको ऐसे ब्रेक किया, तो फोर एट जा थर्टी टू आता है एंड बचा क्या, वन अपॉन फोर। ठीक है, आप समझ रहे हो, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा लेकिन आप रूल्स एक बार समझ लोगे तो बहुत ही इजी है। और अगर आप ऐसे के ऐसे ही सॉल्व करोगे ना अच्छे से तो आपको बिल्कुल सौ टक्का पूरे के पूरे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, लेकिन आपको बस एक बात का ध्यान रखना है, साइन का। और जनरली बच्चे क्या करते हैं, जब भी ऐसे फ्रैक्शन वाले सम आते हैं ये अपॉन साइन देना वो भूल जाते हैं। बीच का जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, हम लोग जिसको डिवाइड करने के लिए मतलब अपॉन साइन करके यूज करते हैं, वो बच्चे देना भूल जाते हैं और वहीं पे उनके सारे मार्क्स चले जाते हैं। ठीक है, तो ये हम लोगों ने सीखा दो मेथड था जो था एडिशन ऑफ फ्रैक्शन। अभी हम लोग क्या करेंगे, एडिशन ऑफ मिक्स नंबर सीखा है, अभी हम लोग सीखेंगे subtraction of mixed number. Same formula है, सिर्फ क्या हो जाएगा, एडिशन की जगह पे सब्ट्रैक्शन हो जाएगा। तो क्विकली हम लोग इस पे भी एक ग्लांस कर लेते हैं। Three and two upon five minus two and one upon seven is equal to, हम लोगों ने जैसे पहले एडिशन में किया था, दोनों जो होल नंबर्स थे उसको साथ में ले लिया, उसका मल्टी, उसका सब्ट्रैक्शन किया, फिर क्या किया, जो दोनों फ्रैक्शंस थे उसको साथ में लिया और उसका सब्ट्रैक्शन हमें अभी करना है। तो अभी आप पूछोगे कि ये तो सब्ट्रैक्शन है तो प्लस साइन कैसे आया। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये जो नंबर्स है it's three plus two upon five minus two plus one upon seven है ना। तो ये जो होल नंबर्स और इसके बीच में कौन सा साइन है, फ्रैक्शन के बीच में प्लस साइन है, इसके लिए होल नंबर्स और फ्रैक्शन के बीच में कौन सा साइन आना चाहिए, प्लस साइन ही आना चाहिए। अभी आप समझ गए होंगे। हाँ, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, थ्री माइनस टू वन आ गया, तो ये हमारे पास सिर्फ होल नंबर वन बचा है। अभी हम क्या करेंगे, दोनों का हम लोग को डिनोमिनेटर सेम करना है, तो हम लोग दोनों के टेबल में फाइव और सेवन के टेबल में क्या देखेंगे, ऐसा कोई नंबर कॉमन नंबर जो दोनों के टेबल में आता है। तो थर्टी फाइव जो है, दोनों का एलसीएम क्या आएगा, थर्टी फाइव आएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों को थर्टी फाइव में कन्वर्ट करने का ट्राई करेंगे। तो फाइव को हम लोग को सेवन से मल्टीप्लाई करना है, सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करना है थर्टी फाइव आने के लिए। ठीक है, तो अभी हम लोग सिर्फ नीचे डिनोमिनेटर को तो नहीं कर सकते, हम लोग को पूरे फ्रैक्शन को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो हम लोगों ने ये जो था टू अपॉन फाइव इसको दोनों तरफ सेवन से मल्टीप्लाई किया और वन अपॉन सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई किया। अभी यहाँ पे क्या हो गया, वन कांस्टेंट, सेवन टू ज़ा फोर्टीन अपॉन सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, माइनस का माइनस वैसे ही रहेगा।
फाइव वन ज़ा फाइव, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। अभी क्या करेंगे, वन कांस्टेंट रहेगा, दोनों अभी कॉमन हो गया, राइट, दोनों डिनोमिनेटर कॉमन, तो fourteen minus five is nine upon thirty five. तो हमारा आंसर क्या आया, one plus nine upon thirty five is what, one and nine upon thirty five. सिर्फ हम लोगों ने उसमें से प्लस साइन हटा दिया है, ठीक है। आप यहाँ तक करोगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये काफी आसान था, आपको समझ में आ गया होगा। अभी चलेंगे हम लोग सेकंड मेथड के पास। वापस से सम लिखा three and two upon five और minus two and one upon seven is equal to what, seventeen upon five. देखिए हम लोगों ने क्या किया था सेकेंड मेथड में, दोनों का मल्टीप्लिकेशन और क्या था प्लस टू, क्योंकि ये three plus two upon five है, हम लोग क्या करेंगे फाइव थ्री ज़ा fifteen plus two upon five, और इसका क्या होगा सेवन टू ज़ा fourteen plus one upon seven, तो seventeen upon five minus fifteen upon seven. तो हम लोग को वापस से डिनोमिनेटर सेम करना है, जैसे हम लोगों ने देखा कि इसका एलसीएम आता है थर्टी फाइव, तो हम लोग को वापस फाइव को सेवन से एंड सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करना है। तो पूरे फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिला, seventeen into seven upon five into seven minus fifteen into five upon seven into five, ठीक है। तो अभी क्या हो जाएगा, सेवनटीन सेवन ज़ा one hundred and nineteen upon five seven ज़ा thirty five minus fifteen into five क्या होता है, सेवेंटी फाइव अपॉन सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। तो वन हंड्रेड एंड नाइनटीन में से क्या करेंगे हम लोग, सेवेंटी फाइव माइनस करेंगे अपॉन थर्टी फाइव कॉमन डिनोमिनेटर हमारा आएगा। तो इसका आंसर आता है forty four upon thirty five. अभी हम लोग क्या करेंगे, फोर्टी फोर को ऐसे ब्रेक करेंगे कि हम लोग का क्या रूल था, अभी हम लोगों ने यहाँ पे क्यों नहीं चेंज किया, क्योंकि हमारा जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से पहले ही छोटा है, तो हम लोग को चेंज करने का जरूरत है क्या, नहीं जरूरत है। ले-, लेकिन यहाँ पे देखिए जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से क्या है, बड़ा है, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको कन्वर्ट करेंगे। तो हम लोग थर्टी फाइव को क्या करेंगे, अ, फोर्टी फोर को ऐसे ब्रेक करेंगे कि थर्टी फाइव से कोई तो नंबर डिविजिबल हो। तो थर्टी फाइव वन ज़ा थर्टी फाइव एंड थर्टी फाइव टू ज़ा सेवेंटी। तो सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी है कि हम लोग थर्टी फाइव इसमें से अलग करें। तो फोर्टी फोर से आप थर्टी फाइव, अ, ऐसे ब्रेक करोगे कि कितना बचेगा हमारे पास, सिर्फ नाइन बच रहा है। तो फोर्टी फोर का कैसे ब्रेक होगा, thirty five plus nine upon thirty five. तो क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव वन ज़ा थर्टी फाइव, तो वन एज होल नंबर हम लोग को मिल रहा है एंड प्लस क्या मिल रहा है, नाइन अपॉन थर्टी फाइव जो बचा हुआ है वो। ठीक है, आप समझ गए होंगे I hope.
अगर आपको नहीं समझा है तो आप अच्छे से एक बार रिवाइंड करके देख लीजिए, वरना अभी हम लोग आगे जो प्रैक्टिस सेट टेन है वो सॉल्व करने ही वाले है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हमारे प्रैक्टिस सेट की ओर। देखिए हमारा फर्स्ट सम क्या है, पहले हम लोग को एडिशन करना है और हमारा सम है, first sum is six and one upon three plus two and one upon three. तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग जो है वो ये सम सॉल्व करेंगे। तो हम लोग को क्या करना है कि दोनों मेथड से सॉल्व करना है। तो मैं आपको कुछ सम सॉल्व करके दिखाऊंगी और जो आपको बाकी का है सम मैं वीडियो के बाद फोटोज़ में सारे सॉल्व एग्जाम्पल्स आपको डालूंगी सॉल्व करके खुद से, ताकि आपको भी आसानी हो समझने में। ठीक है, तो हम लोग पहले दोनों मेथड से सॉल्व करते हैं। पहले फर्स्ट मेथड से सॉल्व करेंगे इस सम को। तो मैं यहाँ पे लिखती हूँ मेथड वन। ठीक है, तो हम लोग को पहले सम लिखना है six and one upon three plus two and one upon three. तो अभी हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग को जो है पहले जो होल नंबर्स है उनको अलग करना है। इसका मतलब हम लोग को क्या करना है, सिक्स प्लस टू अलग लेना है, plus one upon three plus one upon three जो है वो अलग लेना है। ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, six plus two is how much, eight plus one upon three. And अभी देखिए यहाँ पे क्या है, हम लोग का डिनोमिनेटर कॉमन है one upon three one upon three, तो हम लोग क्या करेंगे, कॉमन डिनोमिनेटर है one plus one upon three, तो कॉमन डिनोमिनेटर है इसके लिए हम लोगों ने ले लिया is equal to eight plus one plus one two upon three. तो हम लोग का आंसर क्या है, देखिए इसका आंसर हम लोग अभी हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ इसमें से प्लस साइन निकाल लेंगे, तो that is eight and two upon three. ठीक है, समझ गए आप, है ना आसान एकदम। अभी हम लोग क्या करेंगे, मेथड टू से इसको वापस से सॉल्व करेंगे। अभी यहाँ पे साइड में ही करते हैं हम लोग मेथड टू से सॉल्व। मेथड टू लिखती हूँ यहाँ पे। अभी क्या करेंगे, वापस से सम लिखेंगे six and one upon three plus Two and one upon three. ठीक है, अभी हम लोग क्या करेंगे, सेकेंड मेथड से सॉल्व करेंगे। जो था हम लोग का जो मिक्स फ्रैक्शन है उसको पहले इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में हम लोग को डायरेक्टली कन्वर्ट करना है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो है हम लोगों ने क्या सीखा था, जो डिनोमिनेटर है उसको हम लोग को होल नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, डिनोमिनेटर थ्री है और होल नंबर सिक्स है, तो सिक्स थ्री ज़ा सिक्स इंटू थ्री करेंगे और ये जो प्लस वन है वो वैसे ही रहेगा, अपॉन हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे थ्री कर लेंगे। फिर सेम जो चीज़ है वो दूसरे फ्रैक्शन के साथ करेंगे, टू इंटू थ्री जो होल नंबर है इंटू डिनोमिनेटर, ठीक है, प्लस वन वैसा ही रहेगा, इस वन को लिखना भूलना मत, जो भी आपका न्यूमरेटर है फ्रैक्शन का उसको लिखना हमें भूलना नहीं है। अपॉन क्या हो जाएगा थ्री, जो हम लोग का कंबाइंड फ्रैक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सिक्स थ्री ज़ा एटीन प्लस वन वैसे ही रहेगा अपॉन थ्री, प्लस वैसे ही रहेगा टू थ्री ज़ा six plus one upon three. अभी क्या करेंगे, eighteen plus one is nineteen upon three plus six plus one is seven upon three. अभी क्या करेंगे, नाइनटीन प्लस सेवन कितना होता है, ट्वेंटी सिक्स अपॉन थ्री, ठीक है। अभी क्या हो जाएगा देखिए, हम लोग को 26 को ऐसे नंबर में ब्रेक करना होगा क्योंकि हम लोग का न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से बड़ा है और हमारे रूल के वो अगेंस्ट है। इसके लिए हम लोग को 26 को जो है वो ऐसे ब्रेक करना है कि वो 3 के टेबल में आए। तो 26 के आसपास 3 के टेबल में क्या क्या आता है देखिए, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। जो ट्वेंटी सिक्स से बड़ा है लेकिन छोटा क्या है, ट्वेंटी फोर है, तो क्या आएगा हमारा आंसर में थ्री एट ज़ा। तो हम लोग क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर प्लस कितना बचता है टू अपॉन थ्री, तो ये फ्रैक्शन अलग कर लेंगे। ट्वेंटी फोर अपॉन थ्री कितना होता है, अलग करते हैं और टू अपॉन थ्री हम लोग को अलग करना है। सिर्फ टू लिख के भूल मत जाना, अपॉन थ्री भी लिखना है। हम लोगों ने कॉमन फ्रैक्शन को सेपरेट किया है। तो अभी क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर अपॉन थ्री क्या देखा था हम लोगों ने, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री एट ज़ा twenty four plus two upon three. तो हमारा फाइनल आंसर है eight and two upon three. ठीक है, समझ गए आप। देखा दोनों जगह पे आंसर हम लोग का सेम आया, मतलब हमारा सम सही हुआ है। थोड़ा सा पहले कॉम्प्लिकेटेड लगेगा लेकिन बहुत ही आसान है, एक बार आप करने लगोगे तो आपको बहुत मजा आएगा करने में। ठीक है, तो ये हो गया हमारा एडिशन का सम।
एक सम हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया है। वैसे ही हम लोग को क्या करना है, जैसे हम लोगों ने सीखा था सब्ट्रैक्शन में भी हम लोग को दोनों मेथड से करना है। अभी ये जो था सम, फर्स्ट सम, ये उसमें दोनों भी जो थे डिनोमिनेटर्स वो इक्वल थे, लेकिन हम लोग अभी क्या करेंगे, अनइक्वल डिनोमिनेटर के साथ वो सम सॉल्व करना ट्राई करेंगे। तो हमारा सेकेंड सम देखिए क्या आता है। सेकेंड सम है हमारे पास one and one upon four plus three and one upon two. तो अलग अलग डिनोमिनेटर है, तो हम लोग ट्राई करते हैं सेकेंड सम सॉल्व करने का दोनों मेथड से। One and one upon four plus three and one upon two. ठीक है, अभी क्या करेंगे, मेथड वन से पहले सॉल्व करते हैं। मेथड वन, ठीक है, मेथड वन से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या सीखा था कि हम लोग को जो है, ये जो हमारे नंबर्स है, होल नंबर्स, इसको एक साथ लेना है। तो पहले हम लोग सम लिखते हैं one and one upon four plus three and one upon two. तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारे दोनों नंबर्स है one and three whole number साथ में लिए और फ्रैक्शंस को एक साथ रखा। ठीक है, वैसे ही हम लोगों ने सॉल्व किया है। अभी क्या करेंगे, ये तो दोनों नंबर ऐड हो सकते हैं, three plus one is four plus one upon four वैसे ही रखा। अभी हम लोग को क्या करना होगा, डिनोमिनेटर इक्वल करना होगा। तो कैसे करेंगे, फोर जो है वो टू के टेबल में आता है, राइट। तो सिर्फ हम लोग इस फ्रैक्शन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे ताकि ये जो है वो फोर हो जाए। तो वन अपॉन टू वैसे ही रहेगा, टू को हम लोग को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर फोर आएगा। नीचे किया तो ऊपर वाले को नहीं छोड़ना है, ऊपर भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना है। अभी क्या करेंगे, फोर वैसे ही रखेंगे, वन अपॉन फोर भी वैसे ही रखेंगे, प्लस टू वन ज़ा टू एंड टू टू ज़ा फोर। अभी कॉमन हो गया डिनोमिनेटर। देखिए अभी क्या करेंगे, फोर प्लस वैसे ही रखेंगे, वन अपॉन, अभी जो है हम लोग इसको कॉमन ले सकते हैं, तो one plus two upon four is equal to four plus one and one plus two कितना होता है, थ्री अपॉन फोर। तो हमारा फाइनल आंसर यहाँ पे क्या आएगा, four and three upon four. अभी देखिए फाइनल आंसर क्यों बोला, क्योंकि न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से छोटा है, जो हम लोग को चाहिए था। ठीक है, तो करेक्ट हो गया ना हमारा सम, क्योंकि न्यूमरेटर जो है डिनोमिनेटर से छोटा है। अभी हम क्या करेंगे, सेम जो सम है वो मेथड टू से सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे मेथड टू।
ठीक है, वापस से सम लिखेंगे। One and one upon four plus three and one upon two. अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में मिक्स फ्रैक्शन को कन्वर्ट करना है। तो जो हम लोगों ने सीखा था, जो होल नंबर इंटू डिनोमिनेटर, तो one into four plus numerator upon four हमारा जो है वो कॉमन हो जाएगा। प्लस साइन लिया जो था बीच में वैसे ही, थ्री इंटू टू करेंगे, whole number into denominator plus numerator upon denominator. ठीक है, समझ रहे हो आप? I hope आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि बहुत ही इजी है सॉल्व करना। तो फोर वन ज़ा four plus one upon four plus three two ज़ा six plus one upon two is equal to four plus one is five upon four plus six plus one is seven upon two. ठीक है, अभी क्या करेंगे, हम लोग को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन मिल गया। अभी हम लोग को क्या करना होगा, यहाँ पे इसका जो है डिनोमिनेटर इक्वल करना है। तो फोर जो है टू के टेबल में आता है, जैसे हम लोगों ने यहाँ पर भी देखा था। तो हम लोग को टू को टू से मल्टीप्लाई करना है, तो पूरे फ्रैक्शन को टू से मल्टीप्लाई करना है। तो फाइव अपॉन फोर हम लोग वैसे ही रखेंगे क्योंकि हम लोग को इसको चेंज नहीं करना है। प्लस सेवन अपॉन टू हम लोग पूरे फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे टू से दोनों तरफ, ताकि हम लोग का डिनोमिनेटर सेम हो जाए। फाइव अपॉन फोर वैसे ही रहेगा, प्लस सेवन टू ज़ा फोर्टीन अपॉन टू टू फोर। ठीक है, अभी क्या करेंगे आगे देखिए, ये जो है हम लोग इसको कॉमन लेंगे क्योंकि हम लोग का डिनोमिनेटर कॉमन हो गया। फाइव प्लस फोर्टीन आएगा अपॉन फोर कॉमन आएगा। ठीक है, उसके आगे हम लोग जो है इसका एडिशन करेंगे, fourteen plus five is nineteen upon four. तो अभी फोर के टेबल में ऐसा कौन सा नंबर आता है, हम लोग को इसको कन्वर्ट करना है। क्यों? क्योंकि न्यूमरेटर जो है डिनोमिनेटर से बड़ा है। तो फोर के टेबल में ऐसा कोई नंबर जो फोर से डिविजिबल हो और नाइनटीन से छोटा हो, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी आता है। ट्वेंटी नाइनटीन से बड़ा है तो हम लोग क्या लेंगे, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो nineteen minus sixteen is three. तो हम लोग नाइनटीन को कैसे ब्रेक करेंगे, sixteen plus three upon four. हम्म, फिर आगे क्या करेंगे, ये जो है सिक्सटीन को अलग करेंगे फोर के साथ तो ये फ्रैक्शन जो कॉमन था इसको हम लोग अलग अलग फ्रैक्शन करेंगे। तो क्या हो जाएगा? फोर वन ज़ा फोर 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 ज़ा सिक्सटीन तो हमारा टोटल नंबर क्या आएगा? फोर डिवीज़न क्या आएगा? फोर और प्लस थ्री अपॉन फोर तो लास्ट आंसर हमारा क्या है? Four and three upon four. अभी देखिए न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा हो गया ना तो हमारा आंसर सही आया। देखिए दोनों जगह पे सेम आंसर आया है, हमारा फाइनल आंसर निकला। सिर्फ़ जो ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला जो है मेथड सेकंड मेथड वो थोड़ा सा क्या है, ज़्यादा लेंदी है बट काफ़ी आसान है, ठीक है? तो आपको जो सारे सम्स है वो दोनों तरीके से सॉल्व करने है। और आगे मैंने आपको सॉल्व करके दिए हुए हैं, दो जो बचे हुए सम है, वो मैं वीडियो के लास्ट में उसका फ़ोटोज़ अपलोड कर दूँगी। अभी हम लोग सीखेंगे सब्ट्रैक्शन। अभी सब्ट्रैक्शन में देखिए, हम लोग को फ़र्स्ट सम क्या दिया है? Three and one upon three minus one and one upon four. तो अभी हम लोग ये सम जो है वो दोनों तरीके से सॉल्व करेंगे। पहले फ़र्स्ट मेथड से करेंगे, फिर हम लोग सेकंड मेथड से उसको सॉल्व करेंगे। ठीक है? तो पहले हम लोग सम लिख लेते हैं। सब्ट्रैक्शन का फ़र्स्ट सम क्या है? Three and one upon three minus one and one upon four. तो पहले मेथड वन से सॉल्व करते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा मेथड वन। तो अभी हम लोग इसको सॉल्व करना चालू कर देते हैं। पहला क्या था, हम लोग को जो ये था कॉमन नंबर्स वो साथ में लेना है। पहले सम लिख लेंगे वापस से। Three and one upon three minus one and one upon four. तो अभी हम लोग पहले क्या करेंगे, सबसे जो कॉमन नंबर्स है थ्री माइनस वन को एक ब्रैकेट में डाल लेंगे। प्लस वैसे ही रहेगा। ये प्लस कहाँ से आया? क्योंकि ये नंबर्स का क्या मतलब है? Three plus one upon three, ठीक है, और one plus one upon four. तो जो दोनों होल नंबर्स और फ्रैक्शन के बीच में कौन सा साइन है? दोनों जगह पे प्लस साइन है, इसके लिए होल नंबर्स और फ्रैक्शंस के बीच में प्लस साइन आएगा। ठीक है, अभी दूसरी तरफ़ क्या लेंगे? One upon three minus one upon four. देखिए आपको जो ऑर्डर में सम दिया गया है आपको वैसे ही लिखना है। फोर थ्री से बड़ा है, इसके लिए फोर पहले लिखोगे तो बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा आपका सम। ठीक है, हम लोग को जो ऑर्डर में दिया है हम लोग को वैसे ही, पहले थ्री दिया था, थ्री माइनस वन है तो हम लोग को थ्री माइनस वन ही लिखना है। One upon three minus one upon four है तो हम लोग को वैसे ही लिखना है, आप ऑर्डर चेंज नहीं कर सकते बिल्कुल भी। ओके, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, three minus one is two, plus वैसे ही रहेगा। अभी one upon three and one upon four जो है हम लोग को क्या करना होगा, इसका कॉमन डिनोमिनेटर लेना होगा। तो दोनों के टेबल में कोई ऐसा नंबर आना चाहिए जो आ, हम लोग एक कॉमन डिनोमिनेटर उसको ले सके वैसे। तो अभी हम लोग क्या करेंगे? थ्री एंड फोर के टेबल में पहला कॉमन नंबर कौन सा आता है? ट्वेल्व आता है। तो ट्वेल्व थ्री के टेबल में आता है फोर्थ प्लेस पे और फोर के टेबल पे आता है थर्ड प्लेस पे। तो हम लोग थ्री को फोर से और फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। मतलब क्या करेंगे? वन अपॉन थ्री जो फ्रैक्शन है उसको हम थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। माइनस साइन देना भूलना नहीं है, बच्चे माइनस साइन नहीं दो, देंगे तो क्या हो जाएगा? आपका जो मार्क्स है वो कट जाएगा। आपको कुछ मार्क्स नहीं मिलेगा, आप साइन खा जाओगे तो। तो हम लोग को फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करना है ट्वेल्व लाने के लिए तो वन अपॉन फोर को हम दोनों जगह पे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है? अगला स्टेप हमारा क्या होगा? टू कॉमन रहेगा प्लस फोर वन जा फोर अपॉन थ्री फोर जा ट्वेल्व आएगा। ठीक है? माइनस साइन वैसे ही रहेगा, थ्री वन जा थ्री अपॉन फोर थ्री जा ट्वेल्व। अभी क्या करेंगे? Is equal to two plus four minus three upon twelve. तो हम लोगों ने क्या किया? दोनों भी जो है उसको कॉमन ले लिया। ठीक है? अभी क्या करेंगे हम लोग? Is equal to two plus four minus three is one upon twelve. तो क्या आएगा हमारा आंसर? देखिए अभी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा है ना, तो हमारा आंसर आएगा करेक्ट। तो क्या हो जाएगा? Two plus two and one upon twelve. ठीक है, ये है हमारा फाइनल आंसर और ये हमारा हो गया मेथड वन। तो भाई ये हो गया हमारा मेथड वन। अभी हम लोग इसके साइड में जो है वो मेथड टू से सम वापस से सॉल्व करेंगे। ठीक है, सेम सम हम लोग को मेथड टू से सॉल्व करना है। तो अभी हम लोग यहाँ पे लिखेंगे मेथड टू, मेथड टू। तो दूसरा मेथड क्या था? क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला, आपको याद होगा। वापस से सम लिखेंगे three and one upon three minus one and one upon four. तो अभी क्या करेंगे? क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। जो होल नंबर और डिनोमिनेटर है उसको हम लोग को न्यूमरेटर करना है, तो क्या करेंगे? थ्री इंटू थ्री और ये प्लस वन है क्योंकि three plus one upon three है, ये आपको भूलना नहीं है, तो यहाँ पे क्या आएगा? प्लस वन आएगा, माइनस लिखना मत, अपॉन थ्री। ठीक है, वो कॉमन डिनोमिनेटर हो जाएगा, उसको भी लिखना भूलना नहीं है बिल्कुल भी, माइनस भूलना मत बिल्कुल, वरना मार्क्स कट।
अभी क्या करेंगे? डिनोमिनेटर इंटू होल नंबर, तो whole number into denominator plus numerator upon common denominator, ठीक है, इज इक्वल टू, अभी हम लोग का आंसर क्या हो गया? थ्री थ्री ज़ा nine plus one upon three minus वैसे ही रहेगा फोर वन ज़ा four plus one upon four is equal to ten upon three minus five upon four. अभी देखिए हम लोग को आंसर क्या मिला, ten upon three and five upon four. अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हम लोग को क्या करना है, डिनोमिनेटर कॉमन करना है। तो हम लोगों ने जैसे देखा था कि कॉमन नंबर क्या है दोनों में, ट्वेल्व आता है, तो थ्री को फोर से और फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करना है। टेन अपॉन थ्री को हम लोग दोनों तरफ फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे। आगे क्या करना होगा, हम लोग को मल्टीप्लाई है, ठीक है। आगे क्या करेंगे, ten into four is five three ज़ा फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व। अभी कॉमन हो गया, फोर्टी माइनस फिफ्टीन एक साथ आ जाएगा और common denominator is twelve. Forty minus fifty कितना, फिफ्टीन कितना होता है, ट्वेंटी फाइव अपॉन ट्वेल्व। अभी देखिए अभी क्या हो गया यहाँ पे, जो हमारा न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से बड़ा है, मतलब अभी हमारा सम खत्म बिल्कुल भी नहीं हुआ है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, ट्वेल्व के टेबल में ऐसा कुछ ढूंढेंगे जो ट्वेंटी फाइव के पास हो और, अ, ट्वेल्व से छोटा हो। तो ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। तो थर्टी सिक्स बड़ा है और ट्वेंटी फाइव के आसपास क्या है, ट्वेंटी फोर है, ट्वेल्व टू ज़ा जो ट्वेंटी फाइव से छोटा है। तो हम लोग उसको ब्रेक करेंगे ट्वेंटी फाइव को into twenty four plus one upon twelve. अभी क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर अपॉन ट्वेल्व अलग करेंगे, प्लस वन अलग करेंगे। अभी ये मत सोचना कि सब्ट्रैक्शन के सम में प्लस कैसे आया, ठीक है। हम लोग इसको प्लस क्यों लिखे हैं, क्योंकि क्या है ट्वेंटी फाइव के आसपास, ट्वेंटी फाइव किससे बनता है, ट्वेंटी फोर एंड वन से। आपका यहाँ पे सब्ट्रैक्शन खत्म हो जाता है। अभी आप इसको कैसे ब्रेक करके आंसर निकालोगे ये आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। आपको ऐसा नंबर ढूंढना है जो डिविजिबल हो ट्वेल्व से। अभी क्या करेंगे आगे, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, तो आंसर आया two plus one upon twelve is equal to, हमारा final answer is two one one upon twelve. तो देखिए दोनों जो है हम लोग का वो क्या आया है, आंसर सेम आया है यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है, दोनों मेथड में। तो हमारा जो सम है वो सही है। अभी हम लोग क्या करेंगे, जो बाकी के सम है उसका मैं आपको लास्ट में जो है फोटो अपलोड करके दे दूंगी। अभी हम तो इसी तरह से हम लोगों ने आज प्रैक्टिस सेट जो टेन है वो पहले दो क्वेश्चंस कर लिए हैं। ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है और जो हमारे आगे के वर्ड प्रॉब्लम है क्वेश्चन थ्री में के वो हम करेंगे अगले पार्ट में। तो मैं चाहती हूँ कि आप ये जो सारे कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखाए हैं और बताए हैं और सारी टिप्स भी दी है वो आप अच्छे से याद रखिएगा। हम लोग बहुत ज़्यादा एक्सेस करेंगे एक ही टाइम पे तो आपको शायद सब धुंधला धुंधला सा हो जाएगा। तो मैं चाहती हूँ आप अच्छे से ब्रशअप करो और अगला पार्ट हम लोग जल्दी ही अपलोड करेंगे। तो आप ये सब कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में ऑलरेडी ऑलरेडी एकदम फ्रीज करके रखना। वीडियो को रिवाइंड करके देखिए, अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में, या फिर आपका कोई वीडियो सजेशन है तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा ताकि हम लोग आगे के वीडियो वैसे ही बना सके। ठीक है, तो हम लोग मिलेंगे अभी अगले वीडियो में। जो क्वेश्चन थ्री है वो भी हम लोग वहीं पे सॉल्व करेंगे अगले पार्ट में ये चैप्टर के। और आप इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और नोटिफिकेशन का आइकॉन टैप कर देना। स्पेशली अगर आप नए हो इस चैनल पे और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन का आइकॉन भी टैप कीजिए ताकि आपसे कोई भी नोटिफिकेशन जो है वो मिस ना हो। ठीक है, तो हम मिलेंगे अगले पार्ट में। तब तक के लिए bye bye, stay home stay safe.
Marathi माध्यमातील मुलांसाठी आनंदाची बातमी आता Shalini Hublikarने सुरू केलं आहे. मराठी माध्यमातील मुलांसाठी खास Marathi channel Nagratna Marathi channel. तर तुम्हाला आता निराश होण्याचं काहीही कारण नाहीये, कारण की मी आता सुरू केलं आहे तुमच्यासाठी पहिली ते दहावीच्या मुलांसाठी सगळे विषय मी अपलोड करणार आहे नागरत्ना मराठी चॅनलमध्ये. तर न विसरता सबस्क्राईब करा. माझ्या चॅनलचं लिंक मी तुम्हाला पाठवत आहे या व्हिडिओ बरोबर. त्याच्यामध्ये मी तुम्हाला, अ, सेमी इंग्लिशच्या मुलांसाठी इंग्लिशमध्ये पण एक्सप्लेन केलेले धडे आहेत, प्लस निबंध लेखन, पत्रलेखन, कथालेखन सगळं काही तुम्हाला एका चॅनलमध्ये भेटणार. आणि सर्व धडे, सर्व विषयांचे धडे आणि त्यांचे प्रश्न उत्तरे सुद्धा तुम्हाला याच चॅनलमध्ये भेटणार आहेत. त्यामुळे आता तुम्हाला इकडे तिकडे धावपळ करण्याची काहीही गरज नाही. सर्व काही तुम्हाला भेटणार आहे नागरत्ना मराठी चॅनलमध्ये. तर लवकर सबस्क्राईब करा माझा चॅनल आणि बेलचा आयकन टॅप करायला विसरू नका, जेणेकरून तुम्हाला माझे जे नवीन व्हिडिओज येणार आहेत त्यांच्याबद्दलचे नोटिफिकेशन भेटतील आणि जे मी व्हिडिओज तुमच्यासाठी लाईव्ह स्ट्रीममध्ये घेणार आहे तर त्याचे सुद्धा नोटिफिकेशन्स भेटतील.
मग येणार ना मजा आपल्याला लाईव्ह शिकण्यामध्ये आणि तुमच्या ज्या काही शंका कुशंका असतील त्यांचं निरासन सुद्धा तुम्ही ताबडतोब करू शकता. ठीक आहे? चला तर मग लवकर सबस्क्राईब करा आणि बेलचा आयकॉन टॅप करायला विसरू नका. ठीक आहे? चला तर मग आपण भेटूया आपल्या नागरत्ना चॅनलमध्ये. लिंक पाठवत आहे. नक्की लिंकमध्ये जा आणि सबस्क्राईब करा. Bye bye.